हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। जैसा कि यहां पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हैं स्टॉक मार्केट से यूजिंग HEDGING STRATEGY. यानी अगर आपका मार्केट ऊपर जाए या नीचे जाए उससे आपको मतलब नहीं है, यहाँ पे आपको एक फिक्स्ड और रेगुलर इनकम मिलता रहेगा और आपको यहाँ पे एक HEDGING STRATEGY का इस्तेमाल करना है। वो HEDGING STRATEGY कौन सा है, क्या है, वो हम इस वीडियो में डिटेल से बात करेंगे। तो अगर आप स्टॉक मार्केट में अपना कैरियर बनाने के बारे में सोच रहे हैं और आप फुल टाइम ट्रेडर बनना चाह रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए और ज़्यादा फायदेमंद साबित हो सकता है। इसलिए जो भी लोग नए हैं इस वीडियो में, मैं बता देना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम यहाँ पे इस तरह के बहुत सारे वैल्यूएबल वीडियोज़ आपके लिए बनाते रहते हैं जो कि आपका ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए हेल्प करने वाला है। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं कि हम यहाँ पे HEDGING STRATEGY कौन सा इस्तेमाल करेंगे और कैसे हम स्टॉक मार्केट से फिक्स्ड और रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम रिलायंस के चार्ट पे आ गए और रिलायंस के डेली चार्ट पे आ गए। अब यहाँ पे आपको सबसे पहला स्टेप क्या करना, सबसे पहला स्टेप आपको एक स्टॉक सिलेक्शन करना। अब कौन सा स्टॉक सिलेक्शन करना है, जिस भी पर्टिकुलर स्टॉक्स में अगर 5 से 10% का गिरावट हमें कभी भी देखने को मिले, अगर आप उस स्टॉक्स को बाय करने को हमेशा तैयार बैठे हो, वैसा स्टॉक्स आपको पिक करना। उसी में से एक स्टॉक्स है आपका रिलायंस इंडस्ट्री, जो कि काफ़ी बेहतरीन स्टॉक्स है, जिसमें आप कभी भी हर एक गिरावट पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। ऐसा ही बहुत सारे स्टॉक्स है, H D F C bank है आपका, आई सी आई सी आई बैंक है, एस बी आई है, भारतीय एयरटेल है, टी सी एस है। तो ये सारे दिग्गज स्टॉक्स को आपको पिक करना, जिसमें हर एक 5 से 10% की गिरावट पे आप इन्वेस्टमेंट करने को तैयार हो, वैसा स्टॉक्स पिक करना। तो यहाँ पे हमने रिलायंस के स्टॉक्स को पिक किया। आप चाहो तो H D F C, S B I या फिर कोई और टी सी एस या फिर कोई और स्टॉक्स को पिक कर सकते हैं। सबसे पहला काम होगा स्टॉक्स का सिलेक्शन। तो यहाँ पे हमने स्टॉक सिलेक्शन कर लिया। उसके बाद यहाँ पे हमें क्या करना है, उस स्टॉक्स को देखना है कि वो स्टॉक्स एफ एन ओ में अवेलेबल होगा ही अगर हम ब्लू चिप स्टॉक सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद देखना है कि उसका लॉट साइज कितना है। जैसे अगर हम यहाँ पे रिलायंस की बात करें तो रिलायंस का लॉट साइज है आपका 250 का। तो यहाँ पे पहला स्टेप जो हमें क्या करना, सबसे पहले रिलायंस के या जो भी स्टॉक्स आप पिक करें उसका जितना भी लॉट साइज है उस लॉट साइज के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको शेयर्स बाई करने हैं। और ये शेयर्स कहाँ पे बाई करने हैं, ये शेयर्स आपको बाई करने हैं डिलीवरी में।
जैसे अगर हम यहाँ पे बात करें तो सबसे पहला स्टेप होगा कि आपको रिलायंस के 250 शेयर्स बाई करना है डिलीवरी में। अब 250 शेयर्स बाई करने के लिए फंड कितने लगेंगे, तो यहाँ पे रिलायंस के अभी जो प्राइस चल रहा है वो लगभग आपका 2400 करीब चल रहा है। तो 2400 अगर हम यहाँ पे 250 करते हैं तो लगभग आपका होगा 6 लाख के करीब। यानी सबसे पहला आपको कैपिटल का रिक्वायरमेंट होगा 6 लाख के करीब। अब जरूरी नहीं है कि इसको आप एक ही दिन में बाई करो। सबसे पहला काम आपको ये करना है, इसको आप चाहो तो 7 डेज में बाई कर सकते हो अगर आपके पास फंड है तो, नहीं फंड है तो इसको आप 1 ईयर में बाई कर सकते हो या नहीं तो 2 ईयर में बाई कर सकते हो। तो जितना भी टाइम लगे सबसे पहले आपको कोई एक पार्टिकुलर स्टॉक सेलेक्ट करना और उसमें जो भी लॉट साइज है उतना स्टॉक्स आपको बाई करना है डिलीवरी में। पहला काम ये हो गया। अब यहाँ पे जो भी हम इन्वेस्टमेंट करेंगे उसका रिटर्न हमें कितना मिलेगा, आपके मन में सबसे पहला क्वेश्चन यही आएगा कि अगर हम इतना इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो हमें कितना रिटर्न मिलेगा। यहाँ पे आपको एनुअली, हम वर्स्ट केस की बात करें, सबसे मिनिमम बात करें, मिनिमम यहाँ पे आपको लगभग 1 लाख एनुअली मिलेगा, यानी सालाना 1 लाख आपको यहाँ पे मिल जाएगा अगर आप 6 टू 7 लाख के करीब इन्वेस्टमेंट करते हैं तो। इसके अलावा भी थोड़ा बहुत और इन्वेस्टमेंट होगा, वो मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन अगर हम यहाँ पे परसेंटेज की बात करें तो एनुअली आपको लगभग 15% टू 20% आपको मिनिमम मिलता हुआ दिखेगा। अगर सारा कुछ सही रहा तो यहाँ पे आपको 30 टू 50% का रिटर्न भी मिल सकता है, लेकिन मिनिमम आपको 15% एनुअली रिटर्न मिलेगा। और अगर आप इसको compounding next 5 to 10 years तक सही कर लेते हैं तो यहाँ पे आप फिर लाखों में नहीं, फिर आप करोड़ में जनरेट कर सकते हैं सिर्फ कुछ लाख का इन्वेस्टमेंट करके। तो सबसे पहला स्टेप क्या है कि जो भी स्टॉक्स हमने सेलेक्ट किया उसके लॉट साइज को पिक करना और उतना शेयर्स हमें डिलीवरी में बाई करना। अब उसके बाद उस स्टॉक्स जिस भी प्राइस पे ट्रेड कर रहा वो प्राइस हमें नोट कर लेना। अभी ये ट्रेड कर रहा है 2400 पर। सपोज that यहाँ पे हमने 2400 के प्राइस के करीब हमने इसके 250 शेयर्स डिलीवरी में बाई कर लिए। ठीक है, पहला क्राइटेरिया को यहाँ पे हमने फुलफिल कर लिया। उसके बाद हमें क्या करना, उसके बाद हमें देखना है कि इसमें अगला हर्डल कहाँ पे, अगला रेजिस्टेंस लेवल कहाँ पे है। अब देखिए प्राइस ऊपर गया, ऊपर से नीचे आया, फिर यहाँ से प्राइस ऊपर गया और यहाँ पे कितना, कौन सा लेवल है, 2600 करीब प्राइस गया, फिर यहाँ से नीचे लौट आया। यानी इसमें सबसे पहला हर्डल और सबसे पहला रेजिस्टेंस लेवल कौन सा है, 2600 का। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 2600 का कॉल ऑप्शंस को पिक करेंगे और इसको यहाँ पे हम सेल करेंगे। ठीक है, तो बेसिक जो भी कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया। अब यहाँ पे हमें इससे क्या फायदा होगा, कितना प्रॉफिट होगा, अलग-अलग सिचुएशन में कैसे प्रॉफिट होगा। अब इसके बाद मार्केट चाहे आपका ऊपर जाए या फिर जिस लेवल पे बाई किया वहीं पे रुक जाए या फिर नीचे आ जाए, तीनों कंडीशन में आपको मिनिमम जो मैंने आपको प्रॉफिट बताया एनुअली आपको उतना प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा, यानी मिनिमम आपको 1 लाख तक का रिटर्न आसानी से मिल जाएगा। और अगर सारा कुछ सही रहा तो आप सिंगल ट्रेड से यहाँ पे आप फिफ्टी थाउजेंड का प्रॉफिट आप एक ट्रेड से बना सकते हैं अगर मार्केट आपके फेवर में आया और आपके अकॉर्डिंग चला तो। लेकिन अगर आपके अगेंस्ट गया तो फिर भी आप एक लाख तक का प्रॉफिट बनाने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। तो कैसे ये सारा काम करेंगे, चलिए अब हम उस कॉन्सेप्ट को थोड़ा डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या काम किया था, यहाँ पे हमने 2600 के कॉल ऑप्शंस को हमने सेल किया था। अब यहाँ पे आज का डेट है आपका फिफ्थ जुलाई। अब ये काम आपको थोड़ा और पहले करना है, यानी फर्स्ट ऑफ जुलाई के आसपास, यानी जो भी मंथ आपका स्टार्ट हो रहा है उस मंथ के पहले डेट के आसपास करना है ताकि आपको प्रीमियम भी ठीक ठाक मिल सके। तो यहाँ पे हम सबसे पहले देखते हैं कि 2600 के कॉल ऑप्शंस का प्रीमियम कितना है। हम इसके ऊपर आते हैं। तो यहाँ पे हमने इसके option चेन को ओपन कर लिया। अगर आप इसके option चेन को देखें तो देख सकते हैं 2600 के करीब का इसका जो कॉल ऑप्शंस का प्रीमियम है लगभग आपका 24 रुपीज़ के करीब है। अगर हम यहाँ पे कुछ देर और पहले बाई करते हैं, यानी हम फर्स्ट ऑफ जुलाई करीब बाई करते हैं, तो यहाँ पे मुझे लगभग थर्टी रुपीज़ के करीब यहाँ पे मुझे प्रीमियम मिलता हुआ दिख जाएगा। तो यहाँ पे हम राउंड फिगर में थर्टी रुपीज़ का प्रीमियम हम लेते हैं। तो वापस से हम चार्ट पे आना चाहेंगे। अब यहाँ पे मुझे इसका प्रीमियम कितना मिल रहा है, यहाँ पे मुझे प्रीमियम मिल रहा है थर्टी रुपीज़ के करीब, यानी अभी ट्वेंटी फोर है। अगर हम यहाँ पे चार पाँच दिन पहले और बाई करते हैं मुझे थर्टी रुपीज़ या फिर उससे ऊपर भी मिल सकता है। तो हम राउंड फिगर में प्रीमियम हम थर्टी रुपीज़ के करीब लेते हैं, यानी इस प्रीमियम के कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हम सेल करना प्रेफर करेंगे। जो भी रेजिस्टेंस लेवल होगा उससे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हम जा सकते हैं, जहाँ पे भी थर्टी रुपीज़ के आसपास प्रीमियम दिखे उसको हम सेल करेंगे। तो चलिए अब हम इसके कॉन्सेप्ट को समझते हैं, यानी यहाँ पे हम कैसे रेगुलर इनकम इस स्ट्रेटजी के जरिए हम काम कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगा। यहाँ पे जो हम HEDGING STRATEGY इस्तेमाल करें उसका नाम क्या है, उसका नाम भी आपको बता देना चाहूँगा। उसका नाम है आपका कवर्ड कॉल। ये काफ़ी अच्छा HEDGING STRATEGY है जिसके बेसिस पे आप काफ़ी सिक्योर कॉल जनरेट कर सकते हो। अब इसके बेसिस पे लोग अलग-अलग तरीके से ट्रेड करते हैं, लेकिन जो सबसे सेफ ट्रेड है, कैपिटल थोड़ा ज़्यादा जरूर लग रहा है, लेकिन अगर आप ये काम अगले एक दो साल में भी कर लेते हैं तो आप क्या करेंगे, मार्केट में जो आपको लॉस होता है वो लॉस किसी भी कंडीशन में आप अवॉइड कर सकते हैं। हर एक कंडीशंस में आपको कुछ ना कुछ प्रॉफिट मिलता रहेगा और इसी तरीके से बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स प्रॉफिट बनाते हैं थोड़ा कैपिटल ज़्यादा लगा के। इसलिए आपको जल्दबाजी नहीं करना है, एक साल दो साल जितना भी टाइम लगे, जो रिक्वायरमेंट है वो रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना, उसके बाद इस स्ट्रेटजी पे आना, फिर आप यहाँ से रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हैं। तो चलिए अब इस कॉन्सेप्ट को हम समझते हैं ताकि आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ जाए कि कैसे हम रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, सबसे पहला जो ट्रेड हमने लिया था डिलीवरी में, हमने क्या किया था, रिलायंस के 250 शेयर्स को यहाँ पे हमने बाई किया था किस प्राइस पे, 2400 करीब यहाँ पे हमने बाई किया था, ये हमारा बाइंग प्राइस है। उसके बाद दूसरा ट्रेड हमने क्या लिया, दूसरा ट्रेड हमने लिया कि इसके 2600 के कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हमने सेल किया है, कितने के प्रीमियम पे, थर्टी रुपीज़ के प्रीमियम पे। ये दो ट्रेड यहाँ पे हमने लिया है। अब यहाँ पे क्या-क्या कंडीशंस हो सकता है, मार्केट अभी है 2400 करीब, यानी ये आपका सीएमपी है, करंट मार्केट प्राइस है। अब यहाँ से क्या हो सकता है, प्राइस यहीं पे रुक सकता है, एक्सपायरी यहीं पे दे सकता है, या फिर इससे ऊपर या फिर इससे नीचे, तीन कंडीशन हो सकता है। इस तीनों कंडीशन को यहाँ पे हम ले रहे हैं, यानी यहाँ पे हम सबसे पहले देख रहे हैं कि प्राइस आपका 2400 के आसपास ही रुक जाए, यानी यहीं पे एक्सपायरी दे दे। दूसरा प्राइस आपका 2400 के ऊपर दे। अब ऊपर में भी दो कंडीशन हो सकता है, एक आपका जिसका हमने कॉल option सेल किया उसके ऊपर दे दे, और दूसरा हो सकता है कि आपका 2400 से लेके 2600 के बीच में दे दे। तीसरा कंडीशन क्या हो सकता है कि प्राइस आपका 2400 से नीचे आपका एक्सपायर्ड दे। यही तीन सिचुएशन बन सकता है, इसके अलावा और तो कोई सिचुएशन यहाँ पे बन नहीं सकता है। ठीक है, अब यहाँ पे हम एक एक करके सारे सिचुएशन को समझते हैं। सबसे पहला सिचुएशन क्या है कि प्राइस अगर आपका 2400 के आसपास ही एक्सपायर दे दे, यानी इसी लेवल पे एक्सपायर दे दिया तो क्या होगा। तो अब यहाँ पे देखिए, प्राइस अगर आपका इसी लेवल पे एक्सपायर दे दिया तो सबसे पहला जो यहाँ पे हमारा ऑप्शंस ट्रेड है, ऑप्शंस ट्रेड से मुझे कितना का प्रॉफिट मिल जाएगा, थर्टी पॉइंट का प्रॉफिट मिल जाएगा। कैसे मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे हम ब्रेक इवन पॉइंट भी कैलकुलेट कर लेते हैं। ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है, अगर आप कॉल option सेल करते हो तो स्ट्राइक प्राइस प्लस प्रीमियम, यानी 2630। तो अगर मार्केट 2630 के ऊपर जाएगा तभी यहाँ पे मुझे लॉस होगा, अगर इसके नीचे मार्केट रहा तो एनी how मुझे यहाँ पे प्रॉफिट ही मिलता हुआ दिखेगा। तो मार्केट आपका 2600 से भी नीचे यानी 2400 के आसपास ही एक्सपायर हो गया, तो मुझे यहाँ पे जो 30 पॉइंट का प्रीमियम है ये पूरा का पूरा प्रीमियम यहाँ पे मुझे मिल जाएगा, यानी option से मुझे यहाँ पे 30 पॉइंट का प्रॉफिट होगा। और दूसरा ट्रेड हमने क्या लिया, डिलीवरी वाला ट्रेड है। डिलीवरी वाले ट्रेड से मुझे क्या होगा, कोई प्रॉफिट नहीं होगा, यानी यहाँ पे मुझे जीरो प्रॉफिट होगा। तो ओवरऑल मुझे कितना प्रॉफिट मिल रहा है, थर्टी पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा है। थर्टी पॉइंट का प्रॉफिट का मतलब है थर्टी इंटू अगर आप टू फिफ्टी करते हैं लॉट साइज तो लगभग आपको सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड करीब प्रॉफिट मिल रहा है। यानी पहले कंडीशंस में अगर हम जिस प्राइस से बाई किए मार्केट वहीं पे रुक जाता है तो फिर भी मुझे लगभग थर्टी पॉइंट यानी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का प्रॉफिट आसानी से मिलता है। और इसी प्रॉफिट के बेसिस पे हमने ट्वेल्व मंथ का प्रॉफिट कैलकुलेट किया, यानी अगर मिनिमम मुझे इतना प्रॉफिट भी मिलता है तो भी मुझे सालाना लगभग एक लाख के करीब प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख जाएगा। तो पहला कंडीशन आपको यहाँ पे समझ में आ गया। अब मैं इसको क्लीन कर देता हूँ।
अब यहाँ पे दूसरा सिचुएशन क्या हो सकता है, प्राइस आपका 2400 के ऊपर निकल जाए और पहला सिचुएशन में जिस हमने स्ट्राइक प्राइस के कॉल को बाई किया उससे ऊपर निकल जाए। ठीक है, हम सबसे पहले वर्स्ट केस ले लेते हैं, यानी इस कॉल option को हमने सेल किया, प्राइस अब आपका इससे ऊपर निकल जाएगा तो क्या होगा। तो सबसे पहला जो यहाँ पे हमने ऑप्शंस ट्रेड लिया है, सपोर्ट है यहाँ पे प्राइस आपका कहाँ पे चला गया 2700 करीब, यानी यहाँ से भी 100 पॉइंट ऊपर चला गया। अब ऊपर चला जाएगा तो हम चुप बैठेंगे नहीं, हम क्या करेंगे 2600 कॉल ऑप्शंस को सेल किया तो इसको हम हटा के ऊपर से जो भी रेजिस्टेंस लेवल होगा 2800 उसके हम कॉल ऑप्शंस को सेल करेंगे, वो हम एडजस्टमेंट हम आगे कर सकते हैं, लेकिन उसको हम कंसीडर नहीं कर रहे हैं। हम सिंपल सा यही ट्रेड लेके बैठे रहते हैं, हम अपना वर्स्ट केस लेते हैं। तो यहाँ पर मुझे कितना का नुकसान होगा, तो मेरा ब्रेक इवन पॉइंट है 2630, प्राइस इससे कितना गया लगभग 70 पॉइंट्स ऊपर गया, तो मुझे पहला ट्रेड से लगभग 70 पॉइंट के करीब नुकसान होगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए हमने डिलीवरी में बाई किया था कितना 2400 करीब, प्राइस आपका कहाँ पे गया 2700 के आसपास गया, तो मुझे डिलीवरी से कितना प्रॉफिट मिलेगा, दूसरा जो ट्रेड मेरा है डिलीवरी वाला, उससे मुझे कितना प्रॉफिट मिल रहा, उससे मुझे प्रॉफिट मिल रहा लगभग 300 पॉइंट्स का, यानी ओवरऑल मुझे कितना प्रॉफिट मिल रहा है यहाँ पे 230 पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा है। इस पर्टिकुलर ट्रेड से मुझे नुकसान दे रहा है, लेकिन ये जो डिलीवरी वाला ट्रेड है वहां से मुझे ज़बरदस्त प्रॉफिट मिल रहा है। ओवरऑल यहाँ पे हम 230 पॉइंट के प्रॉफिट में, और इसको ओवरऑल कितना प्रॉफिट हुआ 230 इंटू टू फिफ्टी कर दीजिए, जो भी इसका लॉट साइज है, तो लगभग यहाँ पे आपको 50,000 के करीब यहाँ पे आपको ओवरऑल प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। इससे ऊपर ही होगा, हम यहाँ पे राउंड फिगर में ले लिए हैं। तो ये देखिए यहाँ पे एक ट्रेड में ही मुझे 50 पॉइंट का 50,000 का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख गया, जबकि हम मिनिमम कितना लिए थे, हम एनुअली 1 लाख तक का प्रॉफिट लिए थे। अगर आपको इस तरह का ट्रेड साल में 2-3 भी मिल गया तो आपको जो प्रॉफिट है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, और यहाँ पे आपका जो रिटर्न हम 15 से 30% लिए वो रिटर्न आपको 30 से 50% भी मिल सकता है। तो यहाँ पे हमने देख लिया कि एक ट्रेड में मुझे कितना लगभग 230 पॉइंट के करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है, और इसके ऊपर मार्केट कहीं पे भी जाएगा मुझे इतना पॉइंट का प्रॉफिट मिलेगा। उसके बाद मार्केट जितना ऊपर जाएगा, यहाँ से अगर 10 पॉइंट ऊपर जाएगा तो मुझे यहाँ पे नुकसान 10 पॉइंट होगा और यहाँ पे 10 पॉइंट का प्रॉफिट हो जाएगा। ये नहीं मार्केट आपका 2700 के ऊपर जितना भी जाएगा मुझे 230 पॉइंट का प्रॉफिट एनी कंडीशंस में मिलता हुआ दिख जाएगा। तो यहाँ पे हमने दूसरे कंडीशंस को भी काफ़ी हद तक समझ लिया है। अब यहाँ पे हम और कंडीशंस को देखते हैं, अलग-अलग कंडीशंस में देखते हैं ताकि आपको सारा कुछ क्लियर हो जाए कि मार्केट अगर आपके अगेंस्ट भी गया, आप जैसा सोच रहे हैं उसके अगेंस्ट भी गया, या मार्केट कहीं भी गया, कैसा भी मूव दिखा रहा, हम हर एक मूव को समझ रहे हैं ताकि यहाँ पे आपको जो रिस्क है वो समझ में आ जाए। अब यहाँ पे अगला सिचुएशन क्या है कि मार्केट आपका ऊपर गया है, 2400 के ऊपर गया लेकिन 2600 से नीचे। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं कि मार्केट आपका कहाँ पे रुक गया, 2500 के करीब रुक गया। ठीक है, मार्केट आपका 2500 करीब रुक गया। पहला ट्रेड क्या है, ब्रेक इवन पॉइंट 2630 के ऊपर जाएगा तो नुकसान होगा, यानी पहला जो ऑप्शंस वाला ट्रेड है उससे मुझे पूरा का पूरा 30 पॉइंट का प्रॉफिट मिलेगा। और डिलीवरी में मुझे 2400 पे बाई किया था, मार्केट अगर 2500 पे गया तो दूसरा डिलीवरी ट्रेड से मुझे प्रॉफिट होगा, और डिलीवरी ट्रेड से मुझे प्रॉफिट होगा 100 पॉइंट का। तो यहाँ पे मुझे 130 पॉइंट के करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। और इसको अगर आप 250 से कैलकुलेट करोगे तो यहाँ पे आपको लगभग 32,000 के करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। तो देख सकते हैं अलग-अलग सिचुएशन में मेरा मिनिमम प्रॉफिट कितना ले रहे थे, हम सिर्फ मिनिमम 30 पॉइंट का प्रॉफिट ले रहे थे, लेकिन यहाँ पे अलग-अलग सिचुएशन मुझे उससे ज़्यादा ही प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। अगर मार्केट बहुत ज़्यादा ऊपर भी जाता है फिर भी मुझे 230 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता है, अगर मार्केट 100 पॉइंट भी ऊपर जाता फिर भी मुझे 32,000 करीब यहाँ पे प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाता। और इस तरह का ट्रेड आपको 2-3 में मिल जाता है तो रिटर्न आपको 15% से इंक्रीज होकर 30% करीब रह जाएगा। तो यहाँ पे हमने दो सिचुएशन को अच्छे तरीके से समझ लिया, इनफैक्ट दो या तीन सिचुएशन को अच्छे तरीके से समझ लिया। अब यहाँ पे हम नेक्स्ट सिचुएशन पे आते हैं। अब अगला सिचुएशन क्या है, अगला और लास्ट सिचुएशन है कि अगर मार्केट जो हमने डिलीवरी में जिस प्राइस पे बाई किया उससे नीचे आ जाए, यानी मार्केट अगर आपका 2400 से नीचे आ जाए तब यहाँ पे क्या कुछ होगा। तो अब देखिए यहाँ पे हम ले के चल रहे हैं कि मार्केट आपका 2300 पे आ गया, यानी जिस प्राइस पे हमने बाई किया था डिलीवरी में वहां से 100 पॉइंट नीचे आ गया। तो यहाँ पे पहला जो ट्रेड था ऑप्शंस वाला उसका ब्रेक इवन पॉइंट काफ़ी ऊपर है, तो यहाँ पे मुझे पूरा का पूरा 30 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिखेगा। दूसरा जो ट्रेड है डिलीवरी वाला, वहां पे क्या होगा, हमने बाई किया था 2400 पे, प्राइस इससे नीचे आ गया, तो यहाँ पे मुझे नुकसान हो गया 100 पॉइंट का। तो यहाँ पे मुझे ओवरऑल कितना नुकसान हुआ, ओवरऑल नुकसान हो गया 70 पॉइंट का। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, अब यहाँ पे देखिए इस कंडीशन में आपको क्या करना है, ये जो ट्रेड है आपका डिलीवरी में ट्रेड है, यहाँ पे दो तीन ऑप्शंस आपके पास है। इस डिलीवरी ट्रेड को आप ऐसे ही छोड़ दीजिए, इसको एग्जिट मत कीजिए, मतलब यहाँ पे जो आपको अनरियलाइज लॉस है उसको आप छोड़ दीजिए, जो रियलाइज प्रॉफिट आपको 30 पॉइंट का हो रहा है इस प्रॉफिट को आपको बुक करना है। और यही सिचुएशन है जहां पे आपको समझने की जरूरत है।
तो इस प्रॉफिट को आप बुक करेंगे तो कितना प्रॉफिट हो जाएगा, थर्टी पॉइंट का प्रॉफिट मिल जाएगा, यानी लगभग आपको सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का प्रॉफिट यहाँ पे आपने बुक कर लिया। अब क्या करेंगे, डिलीवरी वाला ट्रेड है और रिलायंस काफ़ी दिग्गज स्टॉक्स है, आप चाहो तो उसको छोड़ भी सकते हो और प्राइस अल्टीमेटली ऊपर आना ही आना। अगर नहीं आया तो हर एक महीने मुझे कितना मिलता हुआ दिखेगा, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड करीब। और इस वेट से भी अगर हम बारह महीने कमाते हैं और इस बीच में एक दो ट्रेड भी मिल जाता है तो यहाँ पे भी हम वन लाख तक का प्रॉफिट आसानी से बना सकते हैं, जो कि मेरा इंटरेस्ट इनकम हो जाएगा। और इतना इनकम भी आपको कहीं और नहीं मिलेगा। आपको सेवन लाख के इन्वेस्टमेंट पे लगभग आपको वन लाख का सालाना प्रॉफिट मिल रहा है, यानी पाँच से सात ईयर में अगर ऐसा ही चलता रहा तो आपका पैसा पूरा का पूरा मिल जाएगा और उसके बाद जो भी आप ट्रेड लेंगे वो पूरा का पूरा प्रॉफिट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप एक काम कर सकते हैं, यानी तो दूसरा काम आप क्या कर सकते हैं जो कि समझदारी वाला काम है, जो भी आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिल रहा है उस प्रॉफिट को वापस से आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर दीजिए, यानी आप अपने एवरेज प्राइस को थोड़ा सा नीचे साइड की तरफ लाइए, ये आपको आगे और ज़्यादा हेल्प करेगा और आगे आपको और ज़्यादा प्रॉफिट बनाने में हेल्प करेगा। तो दो जगह कर सकते हैं, आप चाहो तो इसको आप एज ए इंटरेस्ट इनकम की तरह रख सकते हो, या नहीं तो आप चाहो तो इससे वापस रिलायंस के शेयर बाई करके एवरेज को कम कर सकते हो। तो इस तरीके से अगर प्राइस आपका नीचे है, इसके नीचे कहीं पे भी जाए, आपको ये थर्टी पॉइंट का प्रॉफिट एनी how मिलता ही दिखेगा। तो अलग-अलग सिचुएशन हमें प्रॉफिट तो मिल ही रहा, हम यहाँ पे एवरेज नीचे करें और ये स्टॉक्स है, अल्टीमेटली इस स्टॉक्स को ऊपर जाना है, क्योंकि रिलायंस ऐसा कंपनी है जो कि बंद होना नहीं है, अल्टीमेटली उसका प्राइस आपको ऊपर जाता हुआ दिखेगा ही, और ये इंडिया का नंबर वन कंपनी है, इसलिए इसमें हम भरोसा कर सकते हैं। इसलिए यहाँ पे हमने आपको बोला कि वैसे स्टॉक्स को सेलेक्ट करना जिसमें हर एक पाँच से दस परसेंट की गिरावट के बाद आपको इन्वेस्टमेंट करना। अब यहाँ पे ऐसा नहीं है कि हमारे पास पचहत्तर सौ आया और उसको हम इन्वेस्टमेंट कर दिए, आपको देखना है कि सपोर्ट लेवल कहाँ पे है। अगर हम चौबीस सौ पे बाई किए, इसको मैं क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। सारा सिचुएशन आपने समझ लिया, जो लास्ट वाला सिचुएशन है वहीं पे आपको दिमाग लगाने की जरूरत है, क्योंकि और सारा जो भी सिचुएशन उसमें हमें अल्टीमेटली प्रॉफिट मिलता हुआ दिख ही रहा। अब यहाँ पे क्या है, अगर प्राइस आपका ट्वेंटी थ्री हंड्रेड करीब आ गया और ये आपका सपोर्ट लेवल है, तो फिर यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट करना, जितना भी आपने प्रॉफिट बनाया, चाहे पचहत्तर सौ का बनाया, पंद्रह हज़ार का बनाया है या फिर बीस पच्चीस हज़ार, जो भी आपने प्रॉफिट बनाया वो यहाँ पे आपको क्या करना है, इस सपोर्ट लेवल पे आने के बाद आपको यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है। लेकिन अगर सपोर्ट लेवल तेईस सौ पे नहीं होगा, बाईस सौ पे होगा, तो हम इंतजार करेंगे, उसके बीच में जो भी प्रॉफिट मिल रहा हम प्रॉफिट बुक करते चलेंगे और जैसे प्राइस यहाँ पे आएगा फिर यहाँ पे हम इन्वेस्ट करेंगे। यानी इन्वेस्ट आपको कहाँ पे करना है, इन्वेस्ट करना है सपोर्ट लेवल के पास आपको इन्वेस्ट करना है। और इन्वेस्टमेंट का एक और क्राइटेरिया रख सकते हैं कि हर एक पाँच परसेंट के निगेटिव मूव के बाद आप इसमें इन्वेस्टमेंट करते चले।
और उसके अलावा आप चाहो तो यहाँ पे फ्रेश मनी भी अपना इन्वेस्ट करके एवरेज नीचे ला सकते हो और फिर आप जो मैंने स्ट्रेटजी बताया उसके बेसिस पे आप रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हो। ये आप काफ़ी सटीक, काफ़ी सेफ स्ट्रेटजी है जहाँ पे आपको एनी how हर एक कंडीशंस में प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। और ये स्पेशली उनके लिए जो कि रिलायंस जैसे दिग्गज स्टॉक्स को डिलीवरी में बाई करते हैं। आपके पास ये स्टॉक डिलीवरी में ऑलरेडी है तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे आप बाई कर सकते हो और इस तरीके से आप यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हो। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। और अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको प्रॉपर आंसर मिलेगा। सो, वीडियो अगर पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए, क्योंकि इस तरह के और भी हम इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।